नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग साधकों के प्रश्न और उत्तर श्रृंखला में कुछ प्रश्नों को लेंगे जो कि समाज से जुड़े हुए प्रश्न हैं और व्यक्ति को धर्म संकट में डालते हैं। तो चलिए, एक साधक ने इन प्रश्नों के बारे में पूछा है। तो सबसे पहले आप लोग जान लें कि कौन से प्रश्न हैं। तो इन्होंने कहा है, नमस्ते गुरुजी, चरण स्पर्श, मैं आपका बहुत पुराना व्यूवर हूँ, आपकी वीडियोस 2019 जनवरी से देख रहा हूँ। मेरे कुछ प्रश्न हैं जो मुझे परेशान कर रहे हैं, आप इनका उत्तर जरूर दीजिएगा वीडियो बनाकर। क्या विधवा स्त्री से विवाह कर सकते हैं? उनसे शादी करने पर क्या हम लोगों का धर्म नाश हो जाएगा अथवा पितरों की स्थिति बिगड़ जाती है? दूसरा, क्या आनाथाल्य की लड़की से शादी करना चाहिए अथवा नहीं, क्योंकि हमें उसकी जाति और धर्म का पता नहीं होता है और शास्त्र इसकी आज्ञा नहीं देते हैं। अगर किसी व्यक्ति को किसी से बहुत अधिक प्रेम अथवा लगाव हो और वह मर गया हो, पर फिर भी वह किसी के सपनों में आता है और ऐसा लगता है कि वह व्यक्ति हमारे पास है, तो इसका क्या मतलब है और इसका उपाय क्या है? अगर जाति और धर्म मनुष्यों द्वारा बनाए गए हैं और हम एक ही ईश्वर की संतान हैं, तो शास्त्र किसी दूसरे धर्म अथवा जाति में विवाह करने की आज्ञा क्यों नहीं देते हैं? मुझे एक मुस्लिम लड़की से प्रेम है और मैं एक हिंदू हूँ, क्या मुझे उससे विवाह करना चाहिए? अगर मैं उससे विवाह करूं तो हमारे कुल देवता नाराज तो नहीं होंगे ना, अथवा पितरों की स्थिति नीचे तो नहीं गिरेगी? गुरुजी, एक लड़की को मुझसे लगाव था, पर एक दिन accident में उसकी मृत्यु हो गई, पर उसके कुछ ही दिन बाद वह मेरे सपने में आने लगी। वह हर शुक्रवार को सपने में आती है और सपने में हम, हम लोग साथ में घूमते हैं। उसकी कोई भी चीज या निशानी मेरे पास नहीं है, ना ही उससे पहले मैं उसके साथ किसी जगह पर घूमने गया था। गुरुजी, इसका क्या मतलब है, कृपया करके बताइए। उसे जिस जगह दफनाया गया था, एक दो बार सपने में उस जगह को भी मैंने देखा है। मैं इस घटना की पूरी कहानी आपको बाद में भेजता हूँ। अगर लिखने में कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ़ कीजिएगा। धन्यवाद गुरुजी, जय माँ पराशक्ति। तो देखिए, पहले प्रश्न से शुरू करते हैं। ज़्यादातर प्रश्न विवाह से संबंधित ही हैं। तो प्रश्न पूछा गया है कि क्या विधवा स्त्री से विवाह शादी कर सकते हैं और उनसे शादी करने पर क्या धर्म नाश होता है अथवा पितरों की स्थिति बिगड़ जाती है?
देखिए, पहली प्रश्न का जो उत्तर है वो इस प्रकार से है कि कोई भी स्त्री हो, चाहे वह विधवा हो या फिर कोई कन्या है जिससे आपको विवाह करना है, उस पर दया करके कभी भी शादी करने की कोशिश ना करें। विवाह दो लोगों की रजामंदी और प्रेम से होता है। प्रेम उत्पन्न जो होता है उसके कई प्रकार होते हैं। प्रेम आत्मिक होना चाहिए, शारीरिक नहीं, सबसे पहली बात। आत्मिक प्रेम तब जागृत होता है जब मनोनुकूल व्यक्ति को दूसरा भी मनोनुकूल व्यक्ति ही मिलता है, यानी जैसा वो खुद है उसके जैसे ही स्वभाव वाला दूसरा व्यक्ति भी है। अगर दोनों का स्वभाव एक जैसा है तो जीवन की जो गाड़ी है वो चलने में आसान होगी। कभी-कभी ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं कि कोई स्त्री का विवाह उसकी मर्जी के बिना अथवा किसी अभाग या किसी पूर्व जन्म के गलत कर्म की वजह से उसको ईश्वर द्वारा दंडित किया जाता है और उससे फिर विधवा का जीवन व्यतीत करना पड़ता है। लेकिन अगर उस स्त्री में पवित्रता है और वह भी अगर किसी प्रकार से पवित्र हो जाए तो फिर आपको उससे विवाह करने में कोई परेशानी नहीं है और ना ही इससे धर्म का नाश होगा और ना ही इससे पितरों की स्थिति बिगड़ती है। लेकिन महत्वपूर्ण बात क्या है, अगर किसी विधवा स्त्री से अगर आपका विवाह हो रहा है या करना चाहते हैं, जो आपके मनोनुकूल है, आप उस पर दया दिखाते हुए विवाह नहीं कर रहे हैं, बल्कि इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वह आपके जैसी है, आपके मन के अनुकूल है, तो उसे अवश्य ही साध्वी बनाना चाहिए, उसे शरण में लेना चाहिए, अपनी और ईश्वर के प्रति मोड़ना चाहिए, क्योंकि अगर उसके साथ कुछ गलत हुआ है तो अवश्य ही किसी बुरे कर्म की वजह से ही हुआ होगा, जो शायद इसने इस जन्म में ना किया हो, पूर्व जन्म का कोई फल उसे प्राप्त हुआ हो जिसके कारण उसके साथ गलत हुआ। अब जैसे जीवन कभी नहीं रुकता है, उसी तरह हमारे जीवन भी लगातार चलते रहते हैं, इसलिए ऐसे व्यक्ति को भी चुना जा सकता है। लेकिन अब अगर वह mantra जाप करेगी, गुरु mantra का जाप करेगी या किसी भी देवी या देवता के mantra का जाप करेगी तो स्वयं शुद्ध हो जाएगी। अगर आप पूरी तरह शुद्ध हैं, वह पूरी तरह शुद्ध है, तो फिर ऐसा संबंध कभी भी धर्म का नाश नहीं करता है और सदैव के लिए उत्तम ही प्रदान करता है। ऐसी कोई भी शक्ति या लड़की या स्त्री पितरों की स्थिति कभी नहीं बिगाड़ती है, क्योंकि वह भी पवित्र हो चुकी है और उसका पति तो पहले से ही साधक है, तो ऐसे में कोई परेशानी नहीं है।
दूसरा प्रश्न आपने पूछा है, क्या अनाथालय की लड़की शादी करनी चाहिए अथवा नहीं? क्योंकि हमें उसकी ना तो जाति का पता होता है, ना धर्म का पता होता है और शास्त्र इसकी आज्ञा नहीं देते हैं। यह भी वही प्रश्न है। किसी का जन्म लेना किसी के हाथ में नहीं है, अपने पूर्व जन्मों के आधार पर ही व्यक्ति जन्म लेता है। यह हमारे धर्म में इन चीजों को ज्यादा फैलाया गया है। विदेशों में कोई कहीं भी पैदा हो सकता है और उसका विवाह भी अच्छी जगह होता है, लोग अच्छा जीवन भी व्यतीत करते हैं। इस चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई व्यक्ति कहाँ पैदा हुआ, यह उसके पूर्व जन्मों के कर्म थे। लेकिन अगर वह इस जन्म में अच्छा कर्म कर रहा है, अपने आप को उत्तम बनाने की कोशिश करता है, अपना जीवन विकसित करने की कोशिश करता है, तो ईश्वर उसका सदैव साथ देता है। इसीलिए अनाथालय में भी पैदा हुए बच्चे एक दिन राजा बनते हैं। इससे फर्क नहीं पड़ता कोई व्यक्ति कहाँ पैदा हुआ, कोई छोटी जात में पैदा हुआ या किसी गरीब घर के घर व्यक्ति पैदा हुआ या अनाथालय में पैदा हुआ या जिसके माँ बाप ही नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने उच्च श्रेणी प्राप्त की, जीवन को बहुत ऊंचे स्तर पर पहुंचाया अपने इस जन्म के कर्मों के कारण। तो कोई भी व्यक्ति कहीं की भी स्त्री से विवाह कर सकता है, शादी कर सकता है, लेकिन उसे शुद्ध बनाना चाहिए, क्योंकि शादी करने का उद्देश्य हमें मुक्ति प्राप्त करना है। पहली ऋण को, जिस ऋण को हम कहते हैं पितृ ऋण, पितृ ऋण का चुकाना आवश्यक होता है। और यह होता है जैसे हमारे माँ बाप ने हमें जीवन दिया, उसी तरह हम भी किसी आत्मा को जीवन दें जिससे वह भी मुक्त हो सके। इसके लिए हम सही और अच्छा साथी चुनें। ऐसा ना हो कि वह एक अयोग्य संतान पैदा हो जाए, एक बुरी संतान पैदा हो जो हमारे आने वाले समय को भी बिगाड़े। और हम अगर स्वर्ग में निवास कर रहे हैं और फिर हमारे बच्चे अगर अच्छे कर्म नहीं करते हैं तो उसका प्रभाव हमारे ऊपर ना पड़ जाए। इसलिए चाहे आप अनाथालय की स्त्री से शादी करें अथवा विधवा स्त्री से शादी करें, तब भी आप उसे साध्वी बनाइए, ईश्वर की सेवा में लाइए, पूजा पाठ, साधना, मंत्र जाप इत्यादि करके वह इस जन्म को शुद्ध कर लेगी और फिर वह आपके योग्य होगी। अवश्य ही ऐसी स्त्री से फिर विवाह किया जा सकता है। अब अगला प्रश्न कि अगर किसी व्यक्ति को किसी से बहुत अधिक प्रेम अथवा लगाव हो और वह मर गया हो, पर फिर भी वह किसी के सपनों में आता है और ऐसा लगता है कि वह व्यक्ति मेरे पास है, तो इसका मतलब क्या है और इसका उपाय क्या है? देखिए, प्रेम और लगाव यह दोनों चीजें सांसारिक ही हैं। किसी से हमें प्रेम क्यों होता है? किसी का शरीर ही या उसकी आदतें या उसका स्वभाव हमें अच्छा लगता है, जो हमारे ऊपर छाप छोड़ता है।
इसीलिए हमें प्रेम होता है। तो यह क्योंकि सांसारिक प्रेम है, लेकिन प्रेम कैसा भी हो उसे शुद्ध ही माना गया है। अगर उसमें वासना ना जुड़ी हो तो ऐसे व्यक्ति के पास अगर वो कोई व्यक्ति मर गया है और सपने में आ रहा है, हो सकता है उसकी आत्मा भटक रही हो, तो आपको उसकी मुक्ति के लिए प्रयास करना चाहिए। और मुक्ति के लिए आप उसके नाम से हवन भी कर सकते हैं। पितृपक्ष में विशेष रूप से उसके लिए श्राद्ध कर सकते हैं। इसके अलावा उसके निमित्त कोई विशेष पूजा करवा सकते हैं। यह सारी चीजें उसकी मुक्ति का कारण बनेंगी और वह मुक्त हो सकती है। अब अगला प्रश्न पूछा है, अगर जाति और धर्म मनुष्यों द्वारा बनाए हैं और हम एक ही ईश्वर की संतान है तो शास्त्र किसी दूसरे के धर्म अथवा जाति में विवाह की आज्ञा क्यों नहीं देते हैं? देखिए, सबसे पहली बात है कि हर धर्म दूसरे से भिन्न है और वैसे तो धर्म एक ही है, सनातन धर्म, बाकी सारे पंथ हैं। पंथ का मतलब होता है जिसमें किसी व्यक्ति विशेष, पैगंबर इत्यादि के द्वारा कोई मार्ग बताया गया हो जिस पे चल के व्यक्ति ईश्वर को प्राप्त कर सकता है। लेकिन सनातन धर्म में कोई एक ही व्यक्ति नहीं है, यहाँ हजारों लाखों करोड़ों व्यक्ति हैं जिन्होंने अपने अपने सिद्धांत देकर एक शाश्वत धर्म का प्रादुर्भाव किया और उसे फैलाया है, उसके बारे में बताया है। लेकिन प्रश्न यह है कि हम दूसरे धर्म में विवाह क्यों नहीं कर सकते? देखिए, हर एक धर्म का एक उद्देश्य होता है। कुछ धर्मों में आप देखेंगे विवाह का मतलब होता है आपसी समझौता। समझौता तो टूट भी सकता है। जैसे कि आप ईसाई धर्म में ले लीजिए, चाहे आप मुस्लिम धर्म में ले लीजिए, दोनों जगह विवाह को एक समझौता माना जाता है। लेकिन अब हिंदू धर्म में यह एक संस्कार है जो कि 16 संस्कारों में आता है। संस्कार का मतलब है कि हम इससे विच्छेद नहीं कर सकते, इस चीज को तोड़ नहीं सकते। लेकिन हम दूसरों के प्रभाव के कारण समाज में प्रचलित मान्यताओं के हिसाब से हम तोड़ने भी लगे हैं। हम विवाह विच्छेद अब हिंदू धर्म में भी देखने को मिल रहा है। यह सब पश्चिमीकरण का ही असर है, वरना यह संभव ही नहीं है कि एक स्त्री एक पुरुष कभी एक दूसरे को छोड़े या किसी प्रकार से त्यागें, क्योंकि त्याग तो शरीर का होता है, मन आत्मा का त्याग कभी नहीं होता है। यह सत्य हम सब जानते हैं। हम आत्मा को मानते थे, हम शरीर को नहीं जानते थे, लेकिन पश्चिमी सभ्यता ने हमें शरीर सिखाया है। इसलिए शरीर का जो सुख है उसकी प्राप्ति के लिए जब विवाह होता है तो फिर वह नहीं टिकता है, क्योंकि शरीर के ढलने के साथ, शरीर के एक दूसरे के आकर्षण के समाप्त होने के बाद निश्चित रूप से एक दूसरे के प्रति कलह और वैमनस्य उत्पन्न होने लगता है, तब आपस में निश्चित रूप से विवाह टूट जाते हैं।
हमारे धर्म क्योंकि हमें मुक्ति की ओर लेके जाता है तो यहाँ पर विवाह मुक्ति का मार्ग ही बताया गया है। और मुक्ति कब होगी? मुक्ति तभी होती है जब सच्चित रूप से जितने भी हमने बुरे कर्म किए उनका हम नाश करें। पहला हमारा उद्देश्य होता है संतान की प्राप्ति, लेकिन शुद्ध तरीके से। और इससे हम पितृपक्ष से, यानी पितृ का जो हमारा एक ऋण है, पांच प्रकार के ऋण माने जाते हैं, उनमें से पितृ ऋण भी होता है, संतान उत्पन्न करना आवश्यक होता है। इस ऋण से मुक्ति प्राप्त करने के बाद पितृलोक से हमको आगे बढ़ने की आज्ञा प्राप्त हो जाती है और पितृलोक से हम मुक्त हो जाते हैं। अब आती है बात कि हम क्यों दूसरे के धर्म में विवाह नहीं करते हैं और इसकी आज्ञा क्यों नहीं होती है? क्योंकि क्या उसने जो भी आपके साथ जुड़ने वाला है, आपकी रीति रिवाज, संस्कार, साधना, पूजा और उसी तरह का व्यवहार जो शुद्ध बनाता हो, क्या वह धारण करता है? अगर वह धारण कर सकता है तो दूसरे धर्म के भी व्यक्ति के साथ आपका विवाह हो सकता है। लेकिन अगर वो धारण नहीं कर सकता है तो ऐसा विवाह आपको पथ भ्रष्ट कर देगा, आपका नाश करेगा, आपका अगला जन्म भी बिगाड़ देगा। कैसे? छोटे से उदाहरण के रूप में लीजिए। मान लिया आप शाकाहारी व्यक्ति हैं और किसी मांसाहारी स्त्री से आपका विवाह होता है। अब अगर आप कहें कि चलिए मैं नहीं खाऊंगा, भोजन नहीं करूंगा, सिर्फ आप खा लीजिए, अगर वो खाती है तो क्या वह उतनी शुद्ध है या उसके संस्कार उतने शुद्ध हैं? और ऐसे में जो संतान पैदा होगी उसके अंदर मांसाहारी के गुण भी होंगे और शाकाहारी के भी गुण होंगे, तो वो संतान उतनी शुद्ध नहीं होगी जितने आप स्वयं थे, यानी आप अधोगति की तरफ बढ़ रहे हैं। दूसरी बात, जब पूजा पाठ, संस्कार, mantra जाप, साधना के द्वारा शुद्धिकरण प्राप्त किया जाता है, अगर कोई वह नहीं कर रहा है, आपके जैसा नहीं बन रहा है, तो फिर आपका किया गया कर्म पूरी तरह आपको नाश की तरफ लेके जाएगा और वह विवाह मुक्ति नहीं बल्कि बंधन देगा और भी बुरी गतियों की तरफ आपको लेकर जाएगा। बस इसीलिए दूसरे धर्मों में विवाह के लिए मना किया जाता है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति साध्वी बनके, कोई स्त्री साध्वी बनके साधना करना चाहती है, गुरु mantra का जाप करती है, चाहे वो किसी भी धर्म की है, इसीलिए हम दूसरे धर्म के लोगों को भी अपने धर्म में शामिल कर लेते थे और इसीलिए हम आगे बढ़ गए थे। पूरे संसार में जब मध्यकाल से पहले की स्थिति थी तब दूसरे धर्म के लोगों का भी हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में परिवर्तन हुआ था।
जिसमें ऐसे बहुत से विदेशी हमारे यहाँ आए, जैसे कुषाण वंश था, गुप्त गुप्तों से पहले था यह। यह ऐसा वंश था जो कि पहले आए किसी और धर्म के रूप में, यहाँ आए तो वह हिंदू सनातनी बन गए। तो कोई भी व्यक्ति कभी भी अपने आप को बदल सकता है, यह कोई आवश्यक नहीं है कि हमेशा वो एक जैसा ही रहने वाला है, लेकिन वो बदलने की चेष्टा करना चाहता हो तो ऐसे व्यक्ति के साथ जुड़ के आपको कोई परेशानी नहीं, आप विवाह कर सकते हैं। अगला प्रश्न भी आपका यही है कि कि मैं एक मुस्लिम लड़की से प्रेम करता हूँ और मैं एक हिंदू हूँ, क्या मुझे विवाह करना चाहिए? अगर विवाह करूँ तो कुल देवता नाराज़ तो नहीं होंगे, पितरों की स्थिति नीचे तो नहीं गिरेगी? तो मैं ऊपर आपको इस प्रश्न का जवाब दे चुका हूँ अच्छी तरह से कि क्यों आपको विवाह करना है और क्यों विवाह नहीं करना है। अगर वह मुस्लिम लड़की पूरी तरह से सनातनी बनती है और mantra जाप, पूजा पाठ, साधना और जिस तरह से सती स्त्रियाँ होती हैं वैसा बनने का प्रयास करती है तो अवश्य ही आप उससे विवाह कर सकते हैं। अगला प्रश्न आपने पूछा है कि एक लड़की थी जिससे आपको बहुत लगाव था, उसकी accident में मृत्यु हो गई और वह अधिकतर आपके स्वप्न में आती है। तो इसका भी वही मतलब है कि अधिकतर कुछ चीजें जो होती हैं, अधिकतर जब हम कोई भी शक्ति ज़्यादातर प्रेत लोक में प्रवेश कर जाती है किसी वजह से accident, तो अधिकतर जो है प्रेत आत्मा बनने की पूरी उम्मीद होती है कि वह शक्ति अगर उसने mantra जाप नहीं किया है, साधना नहीं की है और गुरु mantra का जाप वगैरह नहीं करता है ऐसा साधक या साधिका या ऐसी कोई स्त्री, तो accident में अधिकतर मरने वाली आत्माएँ जब तक कि उनकी यहाँ पृथ्वी लोक में पूरी मृत्यु का समय नहीं था, उतने समय तक उन्हें प्रेत बनकर, भूत बनकर घूमना पड़ता है। ऐसे में उनके अंदर कोई अधूरी इच्छा या कोई प्रेम या कोई विशेष कामना अगर रह जाती है तो फिर वो उससे चिपके रहते हैं, उस बात को बार-बार करना चाहते हैं। हो सकता है अगर आपसे उसको प्रेम या लगाव था, इसी वजह से वह आपके पास आती हो और आपसे जुड़ने की कोशिश करती हो, जिसकी वजह से वह ऐसा सपना आपको बार-बार दिखाती होगी। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, वही जो मैंने पहले बताया था आपको कि आपको उनके लिए विशेष रूप से पूजा या पाठ करवा लेनी चाहिए, जिससे कि उस आत्मा की मुक्ति हो सके और इस दुनियादारी के बंधन से वो हमेशा के लिए मुक्त हो जाए। तो ये थे आज के कुछ प्रश्न। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।